Hello everyone, welcome to my channel. आज मैं बना रही हूँ khajoor, imli और gud की मीठी चटनी। इसके लिए मैंने एक कटोरी khajoor लिया, उसके बीज को मैंने निकाल दिया है, आधा कटोरी मैंने gud लिया है और एक कटोरी मैंने imli लिया। ये बगैर बीज वाली एकदम फ्रेश imli है। अगर आपके पास ऐसी imli नहीं है, बीज वाली imli है, तो आप उसे क्या करें, आधा घंटा गर्म पानी में भिगो के रखें और उसके बाद उसके बीज को अलग करके उसके पल्प को ले लें। अब मैंने इस सबको कुकर में डाल दिया है, साथ ही आधा गिलास पानी, इसे दो तीन सीटी आने तक पकाना। ये देखिए दो तीन सीटी तक मैंने इसे पकाया, ये अच्छी तरह से गल गए हैं। अब मैं इसे मिक्सर में फ़ाइन पीस लूँगी। पीसने के बाद ये देखिए हमारी चटनी को। अब मैं इसे छान रही हूँ। छानने में थोड़ा वक्त लगता है, बड़ी जाली की छन्नी है तो उससे छान लें, मैं स्पून से चला चला के छान रही हूँ। आप चाहें तो बगैर छाने भी इसे यूज़ कर सकती हैं। ये देखिए छानने के बाद हमारी चटनी को। अब मैं इसमें कुछ मसाले और नमक ऐड करूँगी। सबसे पहले मैं डाल रही हूँ आधा चम्मच नमक, एक चम्मच धनिया पाउडर, आधा चम्मच ज़ीरा पाउडर और आधा चम्मच लाल मिर्च पाउडर। अब मसालों को अच्छी तरह से चटनी में मिक्स कर देना है। ये लीजिए मज़ेदार imli, gud और khajoor की चटनी बनकर तैयार है। इसे कांच के कंटेनर में भरकर महीनों आप फ्रिज में स्टोर करके रख सकती हैं, ये ख़राब नहीं होते हैं। इसे dahi bada, चाट, पकौड़ी, समोसे जिसके साथ चाहें एंजॉय करें।